Hello friends, welcome to Math Easy. Friends, आज की वीडियो में हम सीखेंगे किसी dighat bahupad का कैसे हम गुणनखंड करते हैं। ठीक है, तो मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा, तो प्लीज वीडियो को आप एंड तक देखना। क्वेश्चन हमने लिया हुआ है y square minus seven y plus twelve. dighat bahupad में जो पहला टर्म होता है उसकी दो घात होती है। ठीक है, जैसे एक्स स्क्वायर भी हो सकता है, यहाँ पे हमने लिया है वाई स्क्वायर। ठीक है, तो वाई स्क्वायर का जो गुणांक होता है यहाँ पे क्या हुआ, क्या है, एक है। ठीक है, तो इसका गुणांक और जो अचर पद होता है, अचर पद जो संख्या होती है, इसका गुणनफल लेते हैं। तो क्या है यहाँ पे वाई स्क्वायर का गुणांक एक है और अचर पद क्या है, बारह है। दोनों का जब गुणा करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, बारह मिलेगा। ठीक है, इसके बाद हमें क्या करना होता है, अगला स्टेप कि बारह के ऐसे दो गुणनखंड करिए जिनका जोड़ या घटा करने पे हमें यहाँ पे जो y है चर, इसका गुण गुणांक मिल जाए। ठीक है, तो यहाँ पे माइनस सात वाई है। ठीक है, तो यहाँ पे यानी कि माइनस सात जो है y का गुणांक है। तो अगर हम इस बारह को तीन और चार यानी कि दो गुणनखंड करते हैं, तीन और चार का, ठीक है, तो तीन और चार को अगर हम जोड़ते हैं तो हमें यहाँ पे सात मिल जाएगा। ठीक है, तो आइए यहाँ पे इसको व्यवस्थित कर लीजिए। तो क्या करेंगे, वाई स्क्वायर माइनस तीन वाई कर दीजिए माइनस चार वाई कर दीजिए प्लस बारह कर दीजिए। ठीक है, अब देखिए, अब दो दो का जोड़ा बना लीजिए, ये दो हो गए पद और ये दो पद हो गए। अब देखिए इनमें कोई कॉमन हो रहा है, कोई उभयनिष्ठ है, उसको आप उभयनिष्ठ ले लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए वाई स्क्वायर है, यहाँ पे वाई है, तो यहाँ से हम y को कॉमन कर लीजिए तो y माइनस थ्री हो जाएगा। y कॉमन कर लेंगे यहाँ से। फिर यहाँ से क्या कॉमन कर सकते हैं, यहाँ पे y अकेला है, यहाँ पे ये अचर पद है, तो यहाँ पे देखिए चार है और यहाँ बारह है, तो बारह का अगर गुणनखंड करते हैं तो तीन गुणे चार यानी कि इसमें चार आता है, तो चार हम कॉमन ले सकते हैं यहाँ से, तो चार कॉमन ले लीजिए, तो y और माइनस माइनस चार कॉमन ले रहे हैं तो यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा, तो और यहाँ पे बचेगा क्या, तीन बचेगा। अब देखिए दोनों ब्रैकेट में y माइनस थ्री है, अब हम इन y माइनस थ्री को कॉमन करेंगे, तो y माइनस थ्री को जब हम कॉमन करेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, y बचेगा, और यहाँ पे क्या बचेगा, माइनस फोर बचेगा। ठीक है, तो इस तरीके से जो इस dighat bahupad है y square minus seven y plus twelve, उसका जो गुणनखंड आएगा वो यही आएगा, y माइनस थ्री और y minus four, यही इसका आंसर हो जाएगा। तो अगर इस तरीके से कोई भी द्विघात बहुपद दिया होता है तो आप यही तरीका अपनाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स, कैसी रही वीडियो? अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।